गाइस, अगर आपके inverter का battery का पानी एकदम सूख चुका है और आप उसमें दोबारा पानी डालना चाहते हो तो आप इस वीडियो को पहले पूरा ज़रूर देखिएगा। ज़्यादातर केस में यही देखा जाता है कि inverter battery का पानी एकदम सूख जाता है और दोबारा पानी भरने के बाद battery हमारी पूरी की पूरी डेड हो जाती है, वो बिल्कुल भी बैकअप नहीं देती है। तो इस video me ham apko प्रॉपर गाइड करने वाले हैं कि आपको कौन सा पानी भरना है, कितना भरना है, कि आपको डिस्टिल वाटर भरना है या फिर नल का पानी डालना है या फिर आपको एसिड भरना है। देखिए, इससे पहले भी हम इस टॉपिक पे एक वीडियोस बना चुके थे, लेकिन उस पर बहुत सारे कमेंट आए हुए हैं। किसी का कहना है सर ट्रैक्टर की battery है हमारे पास और उसकी पानी एकदम ड्राई हो चुकी है, उसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है। किसी का कहना है कि हमारे पास कार की battery है वो भी एकदम ड्राई हो चुकी है। किसी का जो घर में inverter battery यूज़ कर रहे हैं वो एकदम ड्राई हो चुकी है। सारे के सारे में फॉर्मूला एक ही यूज़ होगा, हम आपको इस video में बताएंगे वो कौन सी है। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा तभी आपको समझ में आएगा। अगर इस वीडियो को मिस करोगे तो 100% आपकी battery डेड हो सकती है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग ये वीडियो होने वाला है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करके शेयर ज़रूर करिएगा, क्योंकि हम चाहते हैं कि सभी के पास ये इन्फॉर्मेशन पहुंचे। और चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि इसी तरह का इंटरेस्टिंग वीडियोस हमारे चैनल पर देखने को मिलते रहते हैं। आइए शुरू करते हैं इस वीडियो को और आपको बताते हैं। देखिए दोस्तों, हमारी battery जो होती है अगर वो एकदम ड्राई हो चुकी है तब भी वो अच्छी खासी बैकअप देती है। लेकिन दोस्तों जब हम उसमें नॉर्मल कोई डिस्टिल वाटर डालते हैं या फिर कोई नल का पानी भी डाल देते हैं तो एकदम पूरी की पूरी डेड हो जाती है, वो उस, तो वो एकदम बैकअप ही देना बंद कर देती है। अब ऐसा क्यों होता है आइए जानते हैं। देखिए दोस्तों, हमारा जो डिस्टिल वाटर हम कोई भरते हैं या फिर नल का पानी भरते हैं उसकी ग्रेविटी एकदम ज़ीरो होती है। लेकिन दोस्तों हमारी battery कितना मांगती है, उसकी ग्रेविटी कितनी होनी चाहिए, 12.50 पानी की ग्रेविटी होनी चाहिए, तब जाके battery बैकअप देना स्टार्ट करेगी। लेकिन दोस्तों बारह से बारह पॉइंट पाँच जीरो से अगर थोड़ा सा कम रहेगा तो भी चलेगा, लेकिन दोस्तों एकदम जीरो हो जाएगा तो एकदम नहीं चलने वाला। तो पानी अगर हम जीरो ग्रेविटी वाला डाल देते हैं तो battery एकदम ठंडी पड़ जाती है, जिसमें वो दोबारा फिर चार्ज नहीं ले पाती है, वो एकदम लगभग डेड स्थिति में पहुंच जाती है। हालांकि उसको भी रिकवर किया जा सकता है, जैसे कि पूरी battery का पानी फिर से निकाल करके 12.50 ग्रेविटी वाला जो पानी होता है उसको डालना होता है डायरेक्ट अपनी battery में, तब जाके वो फिर से रिकवर हो सकती है। अब हम ये नहीं कह रहे हैं कि सभी battery रिकवर हो जाती है, 50% चांस है कि आपकी battery रिकवर हो जाए। अगर आपके साथ कुछ इस तरह से हो गया है तो आप एक बार ट्राई जरूर कीजिएगा, आप 12.50 ग्रेविटी वाला पानी जरूर डालिएगा। ओके, अब दोस्तों आपको बताते हैं कि अगर ड्राई हो चुकी है battery तो आपको क्या करना चाहिए। देखिए, battery अगर ड्राई हो चुकी है तो सबसे पहले आपको एक डिस्टिल वाटर परचेज करके लाना है और डिस्टिल वाटर में आपको क्या करना है, मात्र दोस्तों एक सेल में आधा लीटर ही डिस्टिल वाटर डालना है। ओके, याद रखिएगा दोस्तों, एक सेल में आधा लीटर ही डालना है। पूरे छः सेल होते हैं तो छः के छः सेल में आधा आधा लीटर डालना है, यानी कि तीन लीटर ही पानी डालना है। पानी उसमें और ज़्यादा लगेगा, लेकिन आपको आधा आधा ही डालना है। फिर अपनी battery को चार्ज करना है। अगर आपकी battery चार्ज हो रही है, उसको इस्तेमाल भी आप करके देख सकते हो। अगर वो चार्ज हो रही है, इस्तेमाल भी आप कर पा रहे हो तो अच्छी चीज़ है। आप अपनी battery को दो दिन बाद, तीन दिन बाद बाकी का भी पानी आप भर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होगी। लेकिन दोस्तों, एक सेल में आधा लीटर पानी भरने के बाद आपकी battery एकदम डेड हो चुकी है, नहीं बैकअप दे रही है, तब आपको क्या करना चाहिए, एक सेल में दोबारा आधा लीटर पानी डालना है, लेकिन जिसकी ग्रेविटी बारह पॉइंट पाँच जीरो होगी। अब 12.50 ग्रेविटी वाला पानी अगर हम फिर से अपनी battery में डालेंगे तो हो सकता है कि वो रिकवर हो जाए। जो सेल जो बैठ जाती है, जो चार्ज दोबारा नहीं हो पाती है, वो सेल फिर से चार्ज होनी स्टार्ट हो जाएगी। तो 12.50 ग्रेविटी वाला जब पानी डाल रहे हैं तो ऑलरेडी वो थोड़ी सी चार्ज हो जाएगी। ओके, तो इस वजह से आपको आधा लीटर पानी और डालना है। आप ये भी कर सकते हो कि अपनी battery की वो पानी पूरा बाहर करके आप चाहो तो एक लीटर पानी आप डाल सकते हो, वो भी बारह सौ बारह पॉइंट पाँच जीरो ग्रेविटी वाली। ओके, आप ये भी कर सकते हो। लेकिन दोस्तों आप ध्यान रखिएगा, कभी भी आपकी battery ड्राई हो जाती है तो पूरी की पूरी पानी जो है एक बार में आपको नहीं भरना है। ओके गाइस, ये चीज़ आपके दिमाग में होना चाहिए। सभी सेल में आधा आधा लीटर ही पानी डालना है। तो आधा लीटर पानी अगर आप अपने सेल में भरते हो तो आपकी battery ज़्यादा चांस रहती है कि चार्ज होनी स्टार्ट हो जाए और अच्छी खासी वो बैकअप देने लग जाए। उसके बाद अगर आपकी battery चार्ज हो रही है तो दो तीन दिन बाद आप फिर से पानी उसमें डिस्टिल वाटर ही भर सकते हो। कभी भी आप अपनी battery में नल का पानी या फिर किसी भी तालाब का पानी आपको नहीं भरना है। कुछ लोग कहते हैं कि हम बारिश का पानी भर सकते हैं कि नहीं, तो आप बारिश का पानी भी आप नहीं डाल सकते हो। और जो हमारी battery के लिए जो पानी होती है वो रिफाइन की गई होती है, तो उस पानी को आप ही इस्तेमाल कीजिएगा। ओके गाइस, तो उम्मीद करते हैं इस video में आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर आपके मन में कोई सवाल है तो कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोग के पास शेयर जरूर करें।